Dear student, we have to discuss about the world population and associated impact. अब हम वर्ल्ड पॉपुलेशन के साथ एक एसोसिएटेड फैक्टर जो है हमारे पास है वो है इन्वायरमेंटल पिलर। हम जब एम डी जीज़ की बात करते हैं, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल की बात करते हैं और वहाँ पे एस डी जीज़ की बात करते हैं, तो हमने जो टारगेट्स बनाए थे, जो प्लान किया था, वो था हेल्थी सोसाइटी, सेहतमंद मुआशरा। उसके लिए हमने जो प्लान किए, हमने बच्चे की पैदाइश से पहले प्रेगनेंसी के वक्त ख़वातीन के दरमियान जो मिसकैरेजेस या बच्चों की पैदाइश के वक्त अमवात थी, उसको हमने कंट्रोल किया। उसके बाद वैक्सीनेशन के ज़रिए हमने बच्चों के अंदर होने वाली डिसेबिलिटीज़ को कंट्रोल किया, पोलियो, खुनाक, काली खांसी वगैरह। उसके बाद हमने मुख्तलिफ डिजीज़ को कंट्रोल किया वैक्सीनेशन के ज़रिए, और हमने ये तसव्वुर कर लिया कि जिस चीज़ से हम कंट्रोल करने जा रहे हैं, इससे जो हमारे टारगेट्स हैं वो हमारे बेहतर अंदाज में नज़र आएंगे। जब ये हमें बेहतर अंदाज में नज़र नहीं आए और हमें जब उसको काज को आइडेंटिफाई करना पड़ा, तो हमें पता चला कि हमारी काज का एक और बड़ा फैक्टर है जो कि हमने इग्नोर किया है, और वो इग्नोर किया हुआ फैक्टर जो था वो हमारा इन्वायरमेंट था। इस इन्वायरमेंट फैक्टर के अंदर जैसे ही हम टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की तरफ गए, टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई, तो हमारा सबसे बड़ा इशू एयर पोल्यूशन। देखिए, जहाज़ हमने जहाज़ों के ज़रिए महीनों का सफ़र दिनों में तो तय करना सीख लिया, लेकिन जहाज़ों से निकलने वाले धुएं से जो पोल्यूशन पैदा हुई और उस पोल्यूशन की जो काज बनी, उसको हमने एड्रेस नहीं किया। उसके बाद गाड़ियों से निकलने वाला धुआं, हमने उसको भी एड्रेस नहीं किया। अब हम टेक्नोलॉजिकल एडवांस होते हुए हमने अपने सफ़र को तेज़ किया। तेज़ करने के बाद उससे पैदा होने वाले के धुआं जो था, उस धुएं से जो हवा में पोल्यूशन पैदा हुई, उसको हमने एड्रेस नहीं किया। इसी तरीके से नॉइज़ पोल्यूशन, इसी तरीके से वाटर पोल्यूशन, कि हमारी सैनिटेशन प्रॉपर ना होने की वजह से हमारा जो वाटर था वो हमें पोल्यूटेड मिलना शुरू हो गया। तो ये वो फैक्टर थे, अगर हम ये कह दें ये वो कॉजेज़ थी जिन कॉजेज़ की वजह से हमने जो टारगेट्स बनाए थे वो हमारे अचीव नहीं हुए।
अब इसके लिए हमारे पास ज़रूरी हो गया कि अब हमारा फोकस जहाँ पे इकोनॉमिक के ऊपर है, जहाँ पे हमारे पास अदर के ऊपर फोकस है, तो उसके साथ साथ हम इन्वायरमेंटल के पिलर के ऊपर भी फोकस करें। अब ये इन्वायरमेंटल पिलर जो है ये डायरेक्ट एसोसिएटेड है विद द वर्ल्ड पॉपुलेशन के साथ। अब हम थोड़ा सा इसकी लिंकेज को भी देख लेते हैं कि देखें, मैं उसकी मिसाल आपको एक देना चाहूँगा। एक घर में दो लोग रहते हैं, फ़र्ज़ करें दोनों जॉब करते हैं, दोनों के बाद अपनी अपनी कन्वेंस है, एक मोटर बाइक है, एक गाड़ी है, दोनों यूज़ करते हैं। चंद सालों बाद उस घर में दो से छः लोग या आठ लोग हो गए हैं। थोड़ा हम अपने पॉपुलेशन ग्रोथ को अंडरस्टैंड करने की अगर हम कोशिश करें, दो से आठ लोग हो गए या छः लोग हो गए हैं। कुछ अरसे बाद हर एक को सेपरेट कन्वेंस चाहिए। पहले वहाँ पर एक गाड़ी थी, अब वहाँ पे दो गाड़ी हैं। पहले एक मोटर बाइक थी, अब वहाँ पे तीन मोटर बाइक है। मैं सिर्फ एक घर की मिसाल दे रहा हूँ। अब इस इस घर को हम उसके बाद मुल्क के ऊपर ले जाएं और मुल्क को वर्ल्ड के ऊपर ले जाएं। अब आप देखें, इसका मतलब ये हुआ, ये छः लोग जब बाज़ार में आएंगे या रोड पर आएंगे तो पोल्यूशन किस तरीके से इन्हांस हो जाएगी। अब ये पोल्यूशन जब इन्हांस होगी तो इसका मतलब है कि हमारा इन्वायरमेंटल फैक्टर जो है वो डायरेक्ट रिलेट कर रहा है पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ। अगर हमारे पास इन्वायरमेंटल की प्रायोरिटी ज़ीरो होगी तो हम ये टारगेट अचीव नहीं कर सकते। हमारी इन्वायरमेंटल की प्रायोरिटी जब बनेगी तो ये डायरेक्ट रिलेट करेगी पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ। अब ये पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो इंटरलिंक है आपकी प्लानिंग के साथ, प्लानिंग इंटरलिंक है आपके। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल के साथ ये बात वाज़ेह करूँगा। आपने एक मिसाल है कि हमने एक जो पोल्यूशन कंट्रोल है, इन्वायरमेंटल फैक्टर ने हमने पोल्यूशन जो है उसको हमने कंट्रोल किया है, हमने कैलकुलेट किया कि इसके लिए इतनी प्लांटेशन चाहिए। अब फॉर एग्जांपल कि हमारी पॉपुलेशन बढ़ गई है तो हमारी पोल्यूशन का रेट बढ़ गया है, तो हमारी प्लांटेशन उससे एक लिहाज से कम हो गई है। तो अब इससे आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि हमारे ये जो हम ओवरऑल अगर हम गुफ्तगू करें तो हमारे ये जो तीनों पिलर हैं, इकोनॉमिक का भी है और एनवायरनमेंट का भी है, तो ये हमारे तीनों जो पिलर हैं ये डायरेक्ट लिंक हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन के साथ। अगर हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ कंट्रोल नहीं होगी तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट इकोनॉमिक पर भी पड़ेगा, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है ना वो हमारे इन्वायरमेंटल पर भी पड़ेगा और अपने अदर फैक्टर्स का भी पड़ेगा। और फिर हम जो टारगेट अचीव करना चाहते हैं वो टारगेट्स अचीव नहीं कर पाएंगे।